Hello students, good morning. Today I will take your math subject, lesson number 11. Heading is ratio and proportion. Ratio and proportion मतलब क्या होता है? ratio कैसे निकालेंगे हम दो टू नंबर्स में, वो आज हम देखने वाले हैं। मान लो मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल दिया हुआ है, रमेश की एज सिक्स है और निर्मल की एज ट्वेल्व है। ध्यान से देखो, रमेश की एज कितनी है? सिक्स और निर्मल की एज ट्वेल्व है। तो इनका ratio proportion निकालना है। हाँ, ratio निकालना है। तो ratio निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में हम डिवाइड करेंगे। अगर सिक्स और ट्वेल्व दोनों किसके टेबल में आते हैं? सिक्स के टेबल में आते हैं। कैसे? सिक्स वन जा सिक्स एंड सिक्स टू जा ट्वेल्व। तो उसको मैंने ये मेथड में अपॉन में लिखो, इसको पहले अपॉन में लिखने के लिए सिक्स अपॉन ट्वेल्व करेंगे और उसको कट कैसे करेंगे, सिक्स वन ज़ा सिक्स में और नीचे आएगा सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व में। तो उसका मेन ratio क्या निकल रहा है हमारा, वन अपॉन टू, यानी कि वन इज टू टू. देखो आया समझ में, वन इज टू टू, ये हमारा क्या है, proportion. और वन, वन बाय टू, जो वन बाय टू है ये क्या ratio निकला हमारा। और इसको proportion में लिखने के लिए one two dot two proportion, यानी कि वन इज टू टू ऐसा बोलेंगे हम। तो रमेश और निर्मल का proportion निकालने के लिए बोला है, तो उसका proportion कैसे निकलेगा, वन इज टू टू निकलेगा। आया समझ में? नेक्स्ट हमारा और एक एग्जाम्पल है, टी बनाने के लिए मिल्क और वाटर दोनों लगते हैं। मिल्क कितना कप लिया है, वन कप, और वाटर कितना लिया है, टू कप। ध्यान से, हाँ, मिल्क लिया वन कप, वाटर लिया है टू कप। अब इनका ratio बनाना है हमको, तो इसको कुछ कट हम नहीं कर सकते हैं क्योंकि इसका सिंपलेस्ट फॉर्म ही वन और टू है। अब इससे और ये कट होने वाला नहीं है, तो डायरेक्टली हम इसको वन अपॉन टू कर सकते हैं। ठीक है, one is to two directly हम इसको बोल सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा राइस और दाल का, three cup rice and one cup dal. तो इसको भी डायरेक्टली हम लिख सकते हैं three upon one, three upon one ratio है और three is to one proportion है। तो ये मैंने तीन एग्जाम्पल बताए ratio और proportion, यानी कि कुछ अगर ज़्यादा नंबर्स हैं तो उनको सिंपलेस्ट फॉर्म में लिख के जो किसी के टेबल में नहीं आए उतना कट करके हम आंसर ratio proportion उसका बनाते हैं। और जो नहीं कट करने लायक है, like three upon one, one upon two, जो नहीं कट करने लायक वही हमारा ratio होगा। है समझ में?